अमरीकी कृषि विभाग ने अपनी नई रिपोर्ट में मसूर के घरेलू उत्पादन का जो अनुमान लगाया है, उससे उद्योग, व्यापार क्षेत्र को कोई हैरानी नहीं हुई है, क्योंकि पिछली रिपोर्ट की तुलना में इसमें कोई विशेष बदलाव नहीं लिया गया है। अमरीकी कृषि विभाग ने सितंबर की रिपोर्ट में 2023 से 24 सीजन के दौरान 2.59 लाख टन मसूर के घरेलू उत्पादन का अनुमान लगाया था, जिसे अब नई रिपोर्ट में 1000 टन बढ़ाकर 2.60 लाख टन निर्धारित किया है, जो 2022 से 23 सीजन के उत्पादन 2.56 लाख टन से महज 4000 टन ज्यादा है। लेकिन पिछला बकाया स्टॉक अधिक होने से मसूर की कुल उपलब्धता में भारी इजाफा होने की उम्मीद है। उसडा की रिपोर्ट के मुताबिक 2021 से 22 के मार्केटिंग सीजन की समाप्ति के समय अमेरिका में केवल 6000 टन मसूर का पिछला बकाया स्टॉक मौजूद था, जो 2022 से 23 सीजन के अंत में उछलकर 44,000 टन पर पहुंच गया। इसके अलावा वहां कनाडा से मसूर का भारी आयात भी होने की संभावना है। इसके फलस्वरूप अमेरिका में मसूर की कुल उपलब्धता बढ़कर तीन दशमलव आठ एक से चार दशमलव दो पाँच लाख टन के बीच पहुंचने के आसार हैं। कनाडा से कुल आयात एक लाख बीस हजार टन के आसपास होने का अनुमान है। दिलचस्प तथ्य यह है कि कनाडा में भी अमेरिका से मसूर का भारी आयात किया जाता है। पिछले साल तक अमेरिका के निर्यातक कनाडा के जरिए भारत को मसूर का निर्यात करते थे, क्योंकि उस पर अतिरिक्त आयात शुल्क लागू था, मगर अब भारत सरकार ने उसे वापस ले लिया है। कनाडा के निर्यातक की अपने अनुबंध दायित्वों को पूरा करने के लिए अमरीकी मसूर का आयात कर रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.